अब आइए हम बात करते हैं kark rashi की। जो kark rashi के जातक हैं उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। अपने मन पर नियंत्रण रखें, बौद्धिक क्षमता के बल पर बड़े पैमाने पर धन अर्जित करने का योग बन रहा है। आपके विरोधी परास्त होंगे, षड्यंत्रकारी विफल रहेंगे, अध्यात्म में रुचि बढ़ेगी, आध्यात्मिक विकास होगा, राजनीतिक लाभ होते हुए दिख रहा है। दूर देश की यात्रा का भी योग बन रहा है। आपके कर्म क्षेत्र में विस्तार होने की योजना सफल होगी। रोग और शत्रु आपको चिंतित कर सकते हैं, संपत्ति से लाभ होगा, विरोधी परास्त होंगे। अगर आप कोई कोई पूंजी निवेश करते हैं तो लाभप्रद रहेगा और आज आपको शेयर से, ट्रेडिंग से, फाइनेंस के मामलों में धन लाभ होते हुए दिख रहा है। आज आपको सावधानी क्या बरतनी है, यात्रा करने से परहेज करें। उपाय क्या करना है, दुर्गा जी के 108 नाम का जप करें, भगवान भोलेनाथ को एक लोटा जल और बेलपत्र अर्पित करें। शुभ अंक है 9, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है 7। हरे कृष्ण। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप आप कैसे करेंगे जिसका आपको पूरा पूरा लाभ मिले, पंचांग की क्या स्थिति है, कब सूर्योदय होगा, कब सूर्यास्त होगा, राहु काल कब है, दिशा शूल कब है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रोदय कब होगा, चंद्रास्त कब होगा, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, ये सारी बात हम आपको विस्तार से बताएंगे। 12 राशियों के भी बारे में बताएंगे कि आज किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, कौन उच्च पद प्राप्त करेगा, कौन भूमि भवन खरीदेगा, किसको विदेश जाने का योग है, किसको आयात निर्यात से धन लाभ होगा, दाम्पत्य जीवन आपका कैसा रहेगा, माता पिता से कैसे संबंध रहेंगे, आपके मित्रों से आज आपको किस तरह के संबंध होंगे, नया रिलेशन कैसे डेवलप होगा, धन की स्थिति क्या होगी, रोग और शत्रु की स्थिति क्या होगी, ये सारी बात हम आपको विस्तार से बताएंगे। किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, क्या सावधानी बरतें, क्या उपाय करें, ये सारी बात हम आपको विस्तार से बताएंगे। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, आप आज जिनका जन्मदिन हो उनके भी बारे में बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम नीलांजन समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तंड संभूतम तम नमामि शनैश्चरम। यह जो महामंत्र है सूर्यपुत्र शनिदेव का है। शनि को कहते हैं कि कर्म के प्रदाता हैं और न्यायाधीश की भूमिका में रहते हैं। लोग शनि से बहुत डरते हैं। आपको शनि से डरने की जरूरत नहीं है, अपने कर्म और आचरण सुधारने की जरूरत है। अगर व्यक्ति अपने पद के हिसाब से काम करता है तो शनि उनको पुरस्कृत करने का कार्य करता है। और आपकी कुंडली में शनि कुंभ का, मकर का और तुला राशि पर है और मित्र की राशि पर है, स्वगृही का है, तो शनि अनुकूल फल देता है। अगर वहीं इसके विपरीत है तो वहाँ शनि प्रतिकूल फल देता है। तो अगर आप इस महामंत्र का जप करते हैं तो शनि आपको अनुकूल फल देगा और आपके जीवन में काफ़ी प्रगति होगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 27 जुलाई 2024, दिन है शनिवार, तिथि है सप्तमी, नक्षत्र है रेवती और विष्टिकरण है। सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बजकर उनतालीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को सात बज के चौदह मिनट पर, चंद्रमा रहेगा मीन राशि में। आज का शुभ मुहूर्त है 12 बजे से लेकर के दोपहर बारह बज के चौवन मिनट तक रहेगा। राहु काल है सवेरे नौ बज के तीन मिनट से लेकर दस बज के पैंतालीस मिनट तक रहेगा। पूर्व दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि राहु काल में कोई भी कार्य नहीं करना है, नंबर एक। नंबर दो, शुभ मुहूर्त में क्या क्या कार्य फलीभूत होता है, तो जो भी करें शुभ मुहूर्त में ही करें। और अगर लगता है दिशाशूल में यात्रा करना चाहते, यात्रा पहले से पूर्व निर्धारित है, तो दिशाशूल में किया गया यात्रा लाभदायक नहीं होता है। तो आप एक दिन पूर्व शुभ मुहूर्त में प्रस्थान निकाल के तब यात्रा करें, आपका यात्रा आनंददायक हो जाएगा।